Hello friends, welcome to educational insight. दोस्तों, कार्य योजना बन गई है। जी हाँ दोस्तों, प्रस्ताव तैयार हो गया है और प्रस्ताव न केवल तैयार हुआ है बल्कि केंद्र सरकार को अनुमोदन के लिए दोस्तों प्रेषित हो गया है। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन जो परिषदीय विद्यालय हैं उनके अलावा कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों को गुलजार करने की योजना को अमली जामा पहनाने हेतु दोस्तों प्रस्ताव न केवल तैयार हुआ है बल्कि इसको केंद्र सरकार को प्रेषित कर दिया गया है ताकि तत्काल इस पर मंजूरी मिल जाए। दोस्तों, प्रत्येक शैक्षिक सत्र में जो योजनाएँ हैं उसे मूर्त रूप में परिणत करने के लिए बजट की दरकार होती है। प्रदेश सरकार जो भी योजनाएँ चला चलाना है उसे जो भी ज़मीनी स्तर पे योजनाओं को अमली जामा पहनाना है उसे मूर्त रूप में लाना है, उसके लिए केंद्र सरकार से दोस्तों बजट मांगती है। अब शैक्षिक सत्र 2021-22 में पूरा का पूरा क्या नया काम होना है इसके लिए प्रस्ताव दोस्तों तैयार हो गया है। अब बजट के लिए इसको मंजूरी के लिए केंद्र सरकार के पास दोस्तों प्रेषित कर दिया गया है, जहां से शीघ्र ही अनुमोदन मिलने की दोस्तों प्रबल संभावना है। और उसके बाद शैक्षिक सत्र 2021-22 में उत्तर प्रदेश में जो परिषदीय विद्यालय हैं उनके अलावा कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय दोस्तों गुलजार होंगे। आते हैं पूरी की पूरी न्यूज़, पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन, पूरी की पूरी लेटेस्ट अपडेट से आपको रूबरू कराते हैं। दोस्तों, प्रदेश में बेसिक शैक्षिक सत्र वर्ष 2021-22 में कई बड़े बदलाव का गवाह बनेगी। जी हाँ दोस्तों, शैक्षिक सत्र 2021-22 कई परिवर्तनों को अपने में दोस्तों समाहित किए हुए है। आंगनबाड़ी केंद्रों में प्री प्राइमरी शिक्षा का इंतजाम होगा तो प्रदेश के 901 शैक्षिक ब्लॉक में प्रत्येक में मॉडल स्कूल स्थापित किए जाएंगे। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों और परिषदीय उच्च प्राथमिक विद्यालयों में विद्यार्थियों को अंग्रेजी, गणित व विज्ञान की जटिलताएं रुचिकर तरीके से समझाने के लिए उन्हें इन विषयों के किट मुहैया कराए जाएंगे। यह सब प्रदेश में समग्र शिक्षा के तहत वर्ष 2021-22 के लिए प्रस्तावित कार्य योजना का हिस्सा है, जिसे बुधवार को मुख्य सचिव राजेंद्र कुमार तिवारी की अध्यक्षता में उत्तर प्रदेश सभी के लिए शिक्षा परियोजना परिषद की कार्यकारी समिति की बैठक में मंजूरी दी गई।
अब यह कार्य योजना केंद्र की मंजूरी के लिए दोस्तों भेजी जाएगी। इस कार्य योजना में बेसिक शिक्षा के लिए ग्यारह हज़ार चार सौ उनतीस करोड़ रुपए, टीचर एजुकेशन के लिए एक सौ तिरासी करोड़ रुपए और माध्यमिक शिक्षा के लिए एक हज़ार एक सौ पचास करोड़ रुपए प्रस्तावित हैं। अब वर्ष 2020-21 के लिए अगर हम बात करें तो केंद्र सरकार ने 9007 करोड़ रुपए की वार्षिक कार्य योजना को मंजूरी दी थी। इसके सापेक्ष वर्ष 2021-22 की कार्य योजना में इकतालीस दशमलव छः नौ फीसदी की वृद्धि प्रस्तावित है। बालिका शिक्षा से जुड़े कार्यक्रमों के लिए एक हज़ार दो सौ पंचानवे करोड़ रुपए प्रस्तावित हैं। इसमें प्रदेश के 75 केजीबीवी को कक्षा 12 तक अपग्रेड करने का प्रस्ताव भी शामिल है। इन केजीबीवी में अकादमिक भवन और बालिका छात्रावास के निर्माण का प्रस्ताव दोस्तों शामिल है। दोस्तों, इससे होना क्या है, पूरी की पूरी शैक्षिक व्यवस्था बेहतर होगी। बेसिक शिक्षा में दोस्तों क्या-क्या चीज़ें नई होनी है, 7,209 अतिरिक्त क्लासरूम का निर्माण होना है, दो हज़ार आठ सौ अड़सठ जर्जर विद्यालयों का भी पुनर्निर्माण होना है, 8070 उच्च प्राथमिक विद्यालयों में दोस्तों फर्नीचर पहुंचेगा बच्चों को बैठने के लिए, और 15,587 विद्यालयों में दिव्यांग बच्चों के लिए शौचालय का निर्माण होगा। 19,800 विद्यालयों का विद्युतीकरण होना है, 806 विद्यालयों में सोलर पैनल की दोस्तों व्यवस्था होनी है और 15,191 उच्च प्राथमिक विद्यालयों में बालिकाओं के लिए इंसिनरेटर, जी हाँ दोस्तों, बच्चियों को एडोलेसेंस के दौरान, किशोरावस्था के दौरान जो उनको मासिक स्राव होता है, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, तो हाइजीनिक जो पैड है उसको डैमेज करने के लिए, उसे डिस्ट्रॉय करने के लिए एक इंसिनरेटर की व्यवस्था भी दोस्तों होनी है। आगे चलते हैं। 301 उच्च प्राथमिक विद्यालयों में चार दीवारी का निर्माण होगा। प्रत्येक शैक्षिक ब्लॉक में मॉडल स्कूल की स्थापना होगी। 278 विद्यालयों में पेयजल सुविधा होनी है। 103 विद्यालयों में बड़े मरम्मत के कार्य होने हैं। शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के कार्यक्रमों के लिए एक हज़ार इक्यावन करोड़ रुपए की धनराशि भी दोस्तों प्रस्तावित है। अब इनके लिए भी प्रावधान है। सामुदायिक सहभागिता के कार्यक्रमों के लिए एक हज़ार सात सौ तिहत्तर करोड़ रुपए, जिससे सभी विद्यार्थियों को मुफ्त में यूनिफॉर्म, जूता, मोजा व पाठ्यपुस्तकें दोस्तों दी जाएंगी। दिव्यांग बच्चों की समावेशी शिक्षा के लिए चौवालीस करोड़ रुपए, शिक्षकों, शिक्षा मित्रों व अंशकालिक अनुदेशकों के वेतन के लिए पाँच हज़ार चार सौ चार करोड़ रुपए और वर्ष 2021-22 में मिड डे मील के लिए 4,222 करोड़ रुपए की वार्षिक कार्य योजना भी केंद्र को दोस्तों प्रस्तावित की गई है।
तो दोस्तों ये रहा पूरा का पूरा प्रस्ताव, जिसको हम प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड भी कहते हैं। पीएबी की बैठक दोस्तों होती है और ये प्रस्ताव उत्तर प्रदेश सरकार के माध्यम से केंद्र के पास मंजूरी के लिए भेजा जाता है। प्रदेश सरकार के जो मुख्य सचिव की अध्यक्षता में जो बैठक हुई, वहाँ पे दोस्तों इसकी मंजूरी मिल गई है। जो प्रस्ताव था, जो तैयार हुआ था, अब इसे केंद्र के पास भेजा जा रहा है। पूरी आशा है, पूरी संभावना है कि ये दोस्तों प्रस्ताव मंजूर हो जाएगा, क्योंकि ये महत्वाकांक्षी प्रस्ताव है और बहुत ही आवश्यक, इसमें जो भी चीज़ें हैं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, बहुत ही आवश्यक है और बहुत ही ज़रूरी हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन, ये लेटेस्ट अपडेट्स आपको कैसा लगा? आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करना, अपने जैसे दोस्तों के बीच में ज़रूर शेयर करना। लेकिन अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो दोस्तों प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। जब भी आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.